हेलो फ्रेंड्स मैं आपकी दोस्त नायरा आपका स्वागत करती हूँ हमारे चैनल हेल्थ इस वेल पर दोस्तों डिम्पल्स अगर हमारे गालों पर होते हैं तो ये हमारे खुबसूर्ती के अंदर पर पिल्कुल तारे की तरह ही चमकते हैं लेकिन अगर ज्यादा फैट बढ़ने की वज़े से यही डिम्पल्स हमारे पेट पर दिखाए देते हैं तो ना ही तो हम कोई अच्छी सी साड़ी पहन पाते हैं और ना ही लहेंगे कैरी कर पाते हैं पुर्शों के लिए प्रॉब्लम बहुत ज्यादा तब बढ़ जाती है जब उनकी तोन बाहर निकलने लगती है और उन्हें सब मोटा मोटा कहकर संबोधित करने लगते हैं इसलिए अगर आपकी बैली पर या फिस समक पर बहुत ही ज्यादा फैट एखटा हो गया है तब जमता है जब हम बिल्कुल भी वर्काउट नहीं करते हैं और बहुत ही ज्यादा जंग फूट का सेवन करते हैं इसलिए सबसे पहले आपको अपनी डाइट को कंट्रोल करने की जरुवत है ताकि आप अंदरूनी करीके से भी थोड़ा बहुत परयास करें और अपनी बोडी पर एकसेस फैट को जमा ना होने दें अगर आपके स्टमक पर बहुत ज्यादा फैट जमा है तो आप शुगर और कॉफी को कंबाइट करके इसके अंदर एलोवरा जेल मिलाकर या फिर ओलिव और बिलाकर एक स्क्रब तयार करिए और इसी स्क्रब से अपने पेट पर सर्किलर मोशन में स्क्रबिक करिए ऐसा करने से दोरो ही चीजों की गर्माहट आपके शरीर के अंदर तक जाएगी जिसकी वज़े से सैलुलाइट पिखलना शुरू होगा और इसकी वज़े से आपको काफी पसीने भी आएंगे जिसकी वज़े से अगर आप इस प्रोसेस को निरंतर करते हैं तो यह आपके बैली फैट को घटाने के लिए काफी अच्छा उप्शन है आप चाहें तो यही प्रोसेजर आप अपल साइडर विनेगर के साथ भी कर सकते हैं ज्यादा से ज्यादा पारे पीना आपके लिए बहुत जरूरी है ऐसी चीजों का सेवन करें जिनके अंदर फाइबर ज्यादा हो अपनी जबान पर थोड़ा सा कंट्रोल करके अपने टेस्ट को एक साइडर दीजे और ऐसी चीजों का इस्तेमाल करें जिनके अंदर फाइबर ज्यादा हो क्योंकि अगर आप टेस्ट के बीचे भागेंगे तो आपका सेलिलेट कभी भी पिगहलने वारा नहीं है इसी लिए दोस्तों इन सारी चीजों पर घ्यान देना आपके लिए बहुत जरूरी है आप चाहें तो अपनी बोड़ी के फैट को बर्न करने के लिए अपने पेट पर सर्कुलर मोशन में मसाज़ भी कर सकते हैं ऐसा करने से आपको काफ़ी फायदा महसूस होगा तो दोस्तों इन सारे तरीकों को याद रखिए और जरूर एक्जिक्यूट करिए ताकि आपके पेट से बेकार के फैट के डिमपल्स हट सकें मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिड वीडियोज को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सबस्क्राइब कीजिए तक तक के लिए मैं आपकी दोस्त प्रायरा आपसे इजाज़त लेती हूँ